अगर किसी मंदर में जाएंगे, मंदर का मतलब है जहां मन के दुख दूर होते हैं पुराने पाली के समय में मंदर वो जगे होती है जहां आदमी विपस्ना साधना करता है और उसके मन के जो दर्द हैं और दुखें उनको दूर करता है उस स्थान को मंदर बोलते है तो आप अगर किसी मंदर में जाके और वहां अगर आप स्री पाद देखें स्री माने होता है मुख्य और पाद माने होता है पैरों के निसान या पाद माने होता है जो भगवान बुद्ध ने जो रास्ता बताया है उसके वर्सिस या उसके दोहे या उसके छंद या उसके पद या उसका इस्टेंजा या वो जो लिखी हुई बाते हैं चौपाई में हैं या आयत में हैं या किसी भी रूप में हैं यानि जो लिखा हुआ है उनको भी पद कहते है जो बोला जाता है वो भी पद है और पद चिन इसलिए बोलते हैं उनको क्योंकि जो रास्ता उन्होंने बताया है वो बेसिकली बोलकर उन्होंने बताया है बातों में बताया है तो उस रास्ते को भी पद बोलते हैं ये पद च तो कहते हैं ये भगवान बुद्गे पद्चिन है या पदमार्ग है। वैसे जो पेर हैं उनके लिए नहीं है। आरे सत्य को बताता है तो चार आरे सत्य जब सीधे चलते हैं तो दुख आता है और अगर जब उटे चलते हैं तो दुख जाता है कहीं आता जाता वैसा नहीं है क्योंकि इसका सद्धान थे नीचे से उपर का अलोंका और विलोंका जो बुधने बताया है तो उसी के आधार प अगर शीधी चलेंगी तो आपको नुक्सान होगा, चार बाते हैं अगर इनको आप उलट दोगे तो आपको लाव होगा, चार बिंदुन के बीच में इसका मदब ठहरे हुए हैं, जो आरे सत्य हैं, जो सास्ती चिन है, ना राइट चारा है ना लेफ्ट चारा है, ऐसे करके उनको बताया जाता था, उसमें धम चक्तर भी होता है, किसी में आठ आरे होते हैं, किसी में चौबिस आरे होते हैं, किसी में बारे आरे होते हैं, किसी में बत्तिस आरे होते हैं, तो वो आरे वाला भी उनके जनम से, या उनकी प्रक्तित समझपास से, या जो आश्टांग इसके लाब महाँ पे एक ती सूल होता है को ती सूल पे करे topic जिसको कहते हैं कि ये वोधी है ये पुरा पूरा वोधी लाव है और वोधी लाव तीन अंगवा पे ठिका हुआ है धम पर संग पर भुध पर धम और संग और भुध के तीन तिर सुल अलग से निकले होते हैं जिनको गुद्धन सर्णंग गच्छामी धंबन सर्णंग गच्छामी और संगं सर्णंग गच्छामी है जैसा कि आप यहाँ चित्र के अंदर ये तिर्सूल देख रहे हैं तीसूल बोलते हैं असे इसको तीन सुत्र भी बोलते हैं तीसूत्र से तीसूत्र बना तीसूत्र से तीसूल बन गया तीन सील बन गए इस तरह से ये तीसूत्र के नाम से तीसूल के नाम से फेमस हो गए तो जो पैर हैं जो सिरीपाद हैं सिरीपाद का मतलब है जो मुख्य बात हैं सिरीपाद का मतलब यह नहीं है कि उनके मुख्य पैर है क्योंकि कोई अनुयाई ऐसा हो सकता है कि यह सोचे कि बुद्ध के पैर हैं और पैरों में पढ़ जाए कुछ मिलेगा कहीं कुछ नहीं मिलने वाला है क्योंकि बुद्ध ने कहा है कि मुझे देखना हो तो धम को देखना पैरो तो हमने बाद में पैर जब चूंकि जब पत्थर आ गए और पत्थर को छीलेंगे लिए चैनी तो पत्थरों पे चित्तकारी होने लगी मूर्तियां बने लगी और उनके बतायवी मार को पैरों से यानि उनके पद से चिन करके दिखाया गया वो लिंक करके दिखाया गया तो हर एक मंदर में आपको घुसते ही सबसे पहले दो पैर मिलेंगे और उन दो नो पैरों पर आकरतियां मिलेंगी इसका मतलब है कि यहां बुद्ध की जो सिक्षा है जो बुद्ध का जितना ग्यान है वो यहां बताया जाता रहा है या है या होगा यानि कि बहुत पहले कभी बताया गया होगा या भी बताया जाता है लोग आते हैं और उन पैरों पे चिन्नों पे अप बड़ी important है, ये वण गंद गुणो पेतंग एतंग कुसुम سतती का मतलब है, शांती करता है, क्या शांती करता है, फूल करता है, कुसुम माने कमल का फूल करता है, कैसे करता है, जैसे उसका वण माने होता है रंग, और गंद माने होता है उस कुसम की फूल की खुश्बू और गुणेती माने होता है जो उसके गुण है यानि जो कमल के जो गुण है जो उसका रंग है जो उसकी गंद है और जो उसकी गुण है जैसे वो सांती करता है ऐसे ही सांती क्या करते है पूजयामी मुनिदस्य स्रीपादंग सरो रूहे यानि कि सरो रूहे बोलते है कमल की तरह बुराई जैसे कमल कीचल से बहाँ निकलता है बुराई से बहाँ निकलता है ऐसे ही पूजयामी यानि कि मैं मानता हूँ सम्मान देतेता हूँ उसकी practice करता हूँ पोजियामी का मतलब यह होता है मुनी दस्से माने भगवान बुद्ध को मुनी बोलते है मुनी वर्वी बोलते है यानि कि मुनियों में स्रेश्ट बोलते है और मुनी भी बोलते है मुनी स्से का मतलब है कि मुनी के स्री पादमाने रास्ते को स्री पादमाने जो सबसे उंचा रास्ता है जो उनके पदचिन है जो उनका बताया मार्ग है वो बिल्कुल ऐसे है जैसे सरो रूहे सरो रूहे का मतलब जैसे कीचड में कमल खिला हुआ है यानि कीचड में कमल खिले हुए है ऐसा उनका सबसे उंचा मार्ग है मैं उसको मानता हूँ मैं उसको सम्मान से देखता हूँ मैं उसका अभ्यास करता हूँ यह जो पूजी आमी का मतलब है मैं करता हूँ, मानता हूँ सम्मान पूजी आमी का मतलब यह नहीं है कि वहाँ फूल चलाना है या धूप चलाना है या अगरबती चलानी है या उसका चक्कल लगाना है या पानी चलाना है या दूप चलाना है या धही चलाना है या शैद चलाना है उससे पत्थर का कुछ नहीं होने वाला है और बुद्ध तो आने वाले हैं नहीं वो तो मना कर मैं हूँ मुझे देखना है तो धम को देखना मैं नहीं आने वाला तो वहाँ पत्थरों में कुछ नहीं आने वाला वो सिर्फ पत्थर एक सिंबल है ये बताने के लिए कि ये बुद्ध का बताया हुआ रास्ता है ये बुद्ध के बताया हुए चिन है इन पैरों पे चलोग और ज्यादा चलोगे तो सग्दागामी हो जाओगे जो और आगे चलोगे तो अनागारिक हो जाओगे और ज्यादा चलोगे तो अनागामी हो जाओगे और ज्यादा चलोगे तो आप अरत हो जाओगे और ज्यादा चलोगे तो बोधी सत्व हो जाओगे वो राश्ता सारा भगवान बुद्ध ने सब कुछ सिखाया है विपसना साधना में पहले सिखाया बाद में बताया और वो लगाता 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 एक दूसरे से गुरु एक को बताता है एक भिकुत दूसरे को बताता है दूसरा भिकुती से को बताता है और वो ऐसा का ऐसा आज की डेट में भी है और आप तो आपको विपसना साधना मिल गई है इसलिए कहीं आप मंदर में जाएं या कहीं आप भगवान बुद्ध के चरण देखें और वहाँ दो स्वास्तिक चिन देखें दम चक देखें तिर्सूल देखें बना हुआ पैर देखें और वहाँ के कुछ दम लिपी में लिखा हुए मिल जाए तो इसका मतलब पैरों में नहीं जाना है उस मार को ढूना है जो मार भगवान बुद्ध ने दिया है मार भी सब कुछ है पत्थर में और पैरों में कुछ नहीं है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को gift में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना right है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद बतां शरनं गच्चा में धांवाद शरनं गच्चा में संगां शरनं गच्चा में